भागलपुर में एक नव विवाहिता SSP कार्याले पहुँची जहाँ उसने न्याई की गुहार लगाई नव विवाहिता ने अपने माता पिता और भाई पर उनके पती के खिलाफ जूटा मुकदमा दर्च कराने का आरोप लगाया उनका कहना था कि सजौर पुलिस ने उसे पकड़कर उसके घरवालों के हवाले कर दिया उसे आशंका है कि उसके घरवाले उसकी दूसरी शादी करा देंगे नवी वाहिता ने बताया कि वो सजोर की रहने वाली है और पिछले दो साल से अपने पडोस के गाउं जगरनाथपुर के एक युवक से प्यार करती थी और जब घरवालों को इस बात की जानकारी मिली तो उसे जबरन घर में बंद कर दिया था उसके बाद अपनी मर्जी से घर से भाग कर उसने 27 दिसंबर को मंदिर में शादी कर ली जिसके बाद उसके पईजनों ने उसके पती और ससुर के खिलाफ थाने में मामला दर्ज कर आया नविवाहिता ने आवेदन में अपने घरवालों से उसके पती और ससुराल की जानमाल की रक्षा की गुहार लगाई है कर देखेश का मैं आपरहन का ब्लिवा दर्ची वेसमोल्क। मुझे तॉर्चर करने लगें एंडी कि नितार कर रहे थे थे हमेशा मतलब टॉर्चर है मुझे जाती किक्पि आहां हैं करके रहे हैं जो अनलीगल है लीगल नहीं बिल्कुल भी नहीं है और उन्हें रोज परसान किया जाता है मेरे फैमिली वाले मेरे पीछे हांदो के परे हुए मैं इसी 27 मतलब 27 बारवीस को सादी की हूँ गोनुधाम मंदिर में फिर वहाँ से मैं अपना सुसराल चली गए इसलिए में है नहीं इसी महन है 27 दिसंबर सौफीजती प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका लाइफ 24 मीडिय अंसिट्यूट एडमिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 95604-64-170